Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे एक QUALITY STOCK की, एक वैल्यू शेयर की, और वो भी pharma सेक्टर से। देखिए इस स्टॉक के काफी डिटेल में समझेंगे, इस स्टॉक के माध्यम से बहुत कुछ सीखने को हमें मिलेगा और खास करके जो stocks ऑल टाइम हाई पे रहते हैं उनका क्या करना है, और अगर जो स्टॉक बॉटम पे रहते हैं उनमें किस तरीके से एंट्री बनाई जा सकती है विद प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट, उन सारी चीजों को समझेंगे इस pharma stock के माध्यम से। बहुत सारी छोटी-छोटी डिटेल्स आपके सामने होंगी और आप चार्ट के माध्यम से उनको समझने की कोशिश करोगे इस वीडियो में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पे क्लिक करके। जी हाँ, ये स्टॉक आपको देखने को मिल रहा होगा। जरा इस स्टॉक को तसल्ली से देखिए, इसका नाम है मार्क्सन pharma लिमिटेड। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये स्टॉक आपके सामने क्यों आया? देखिए अभी थोड़ी देर पहले हमारे पास एक कमेंट आया था कि मार्क्सन pharma के ऊपर कुछ बात कीजिए, तो हम मार्क्सन pharma आपके सामने लेके आए क्योंकि इस स्टॉक में कुछ ऐसी डिटेल्स थी लर्निंग वाली, तो ये कारण से ये स्टॉक हमने चूज किया। और मेन जो सोर्स है कि क्यों ये स्टॉक सामने आया वो है कमेंट। तो आप भी इस तरीके से कमेंट करते रहें और उस स्टॉक में अगर कुछ लर्निंग होती है या कुछ अपॉर्चुनिटी होती है तो हम जरूर आपके सामने कोशिश करते हैं कि उन स्टॉक के वीडियोस क्रिएट करते रहें। और ये मार्क्सन pharma आप देखोगे कि अब इसका जो पी रेशियो है वो 16 के आसपास जा रहा है। अब इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो देखिए 4400 करोड़ के पास जाता हुआ ऑलमोस्ट 17 का पी हो चुका है इसका। जैसे मैंने आपको कहा कि क्यों ये स्टॉक आपके सामने आया, उधार से बहुत ही, आ, बहुत ही कम उधार मैं कहूंगा कंपनी के ऊपर। इसके, अ, रेवेन्यू को और प्रॉफिटेबिलिटी को देख सकते हो आप, आपको क्लियर कट growth दिखेगी। देखिए नंबर्स अच्छे लग रहे हैं, बिल्कुल पॉजिटिव प्रॉफिट है मार्क्सन pharma का स्टॉक। अब देखिए स्टॉक को, बहुत कुछ सीखने को आपको मिलेगा। ये इसका मंथली चार्ट है, ये वीकली चार्ट है और ये लास्ट एंड पे क्या है, डेली चार्ट है। देखिए ये स्टॉक बिल्कुल अपने ऑल टाइम हाई के इर्द गिर्द है, अभी बिल्कुल उसी के पास ही है। और अगर ध्यान दो इस स्टॉक में, ये बिल्कुल देखिए मंथली, वीकली, डेली और एक इंपॉर्टेंट लर्निंग। देखिए मैंने आपको कहा कि वीडियो में वो वीडियो होती थोड़ा सा, देखिए लंबी वीडियो है, लेकिन छोटे-छोटे बहुत सारे पॉइंट्स आपके लिए होते हैं। तो यहाँ पे जब भी हम मंथली चार्ट को देखते हैं या वीकली चार्ट को देखते हैं तो प्राइस का ना बहुत जबरदस्त, आप इसी स्टॉक को देखोगे तो 2012-13 के हिसाब से देखोगे तो 1-2 रुपए का शेयर था और आज ये 100 रुपए का शेयर है। तो आप कहोगे इतना बड़ा ये प्राइस का राइज हुआ, तो ऐसे टाइम पे चार्ट्स आपको इवन अनइवन दिख सकते हैं। तो इतने बड़े चार्ट देख रहे हो किस तरीके से चार्ट दिख रहा है। अब ये चार्ट देखिए कैसे दिख रहा है। तो ऐसी सिचुएशन को हैंडल करने के लिए आपके सामने लॉगरिथम चार्ट होता है। ये बॉटम पे, इस चार्ट के बॉटम पे आपके पास लॉग ऑप्शन होता है, तो लॉग चार्ट जब करते हो तो ये स्केलिंग चेंज हो जाती है, लीनियर से लॉग में कन्वर्ट हो जाती है। ये देखिए लीनियर चार्ट ये है। तो कभी भी बड़े टाइम फ्रेम के चार्ट देखते हो, ज्यादा दूरी तक के चार्ट देखते हो, तो मैं आपको कहूंगा कि हमेशा लॉग चार्ट का इस्तेमाल कीजिए। मंथली में, वीकली में भी आप लॉग चार्ट का इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये आपकी चीजों को थोड़ा रिफाइन कर देता है, समझ रहे हो, रिफाइन करता है। तो अब इतनी बड़ी रैली आई है 10 रुपए के लेवल से, 2020 का जो गिरा-, गिरावट था वहां से ये गया 100 के लेवल।
फिर आती है करेक्शन और बढ़िया हेल्दी करेक्शन। देखिए करेक्शन में अब मैं आपके सामने वीकली चार्ट को रखूंगा। जैसे मैंने आपको कहा कि ये स्टॉक आपको बहुत कुछ सिखाएगा, तो वीकली चार्ट को जब आप यहाँ पे रखते हो तो देखिए वीकली चार्ट आपके सामने है और वीकली चार्ट में ये सिचुएशन देखिए बिल्कुल बॉटम पे था, वापसी हुई और यहाँ पे ये 62 के आसपास और वापस हुआ अभी दिसंबर के टाइम पे। अब स्टॉक को जब आप देखोगे तो आपको लगेगा यहाँ पे देखिए कि किस तरीके से पॉजिटिविटी आ रही है और ये जो हाई यहाँ पे देखिए बिल्कुल टूटता हुआ ये अक्टूबर सीरीज में, और फिर एक पॉजिटिविटी रैली और फिर इस तरीके से आपको पॉजिटिविटी इसमें देखने को मिली और टारगेट के पास ही पहुंचा और टारगेट इसने इजीली अचीव किया। अब आपको यार ऐसे स्टॉक में अगर हम इसको जल्दी देख लें, यहाँ पे 50 के 52 के लेवल पे देख लेते, समझ लेते तो कितना बढ़िया होता। और अगर यहाँ पे नहीं समझा तो अब क्या करना चाहिए, क्योंकि आप वीकली पे देखोगे तो 200 एसएमए से काफी दूर निकल चुका है, लेकिन अगर मंथली चार्ट पे देखते हैं तो मंथली चार्ट पे हम रनिंग कंडीशन में है। मतलब रनिंग कंडीशन से मेरा मतलब यहाँ पे है कि इंपल्स बनी, करेक्शन बनी, इंपल्स स्टार्ट होके रही है, तो क्या करें यहाँ पे आप समझो इस पार्ट को। तो यहाँ पे अप्लाई होगा आपका फ्रैक्टल नेचर ऑफ मार्केट इस लेवल पे, जो कि हमारा टारगेट जोन है। तो यहाँ पे क्या होगा, फ्रैक्टल नेचर ऑफ मार्केट, यहाँ पे करेक्शन छोटे टाइम फ्रेम पे करेक्शन कंसोलिडेशन की एक्सपेक्टेशन जरूर होनी चाहिए क्योंकि ऑल टाइम हाई है। या फिर यहाँ पे आपने एंट्री की है तो आपको कोई दिक्कत नहीं है होल्ड करने की, तो आप कहोगे यार यहाँ पे जो है ट्रेल कर सकते हैं चीजों को। तो पीक के बारे में बात कर रहे हैं, बॉटम के बारे में बात कर रहे हैं, तो बॉटम पे समझते हैं वीकली चार्ट पे। वीकली चार्ट पे आप देखिए लोअर हाई लोअर लो की चीजें बदली यहाँ पे और यहाँ पे साइकिल स्टार्ट होती है। तो जैसे मैंने आपको कहा कि अगर आपको ऐसा पता लग जाए कि ठीक पहले आपको ये स्टॉक मिल जाए 50 के लेवल पे, तो देखिए ये प्रोसेस को देखिए आप। ये वीडियो आज का नहीं है, सितंबर 9 2022 का वीडियो है, जब ये बिल्कुल बॉटम पे था और इस तरीके से एक्सपेक्टेशन थी। तो प्रोसेस को फॉलो करना कितना इंपॉर्टेंट है, इससे आप और चीज समझ सकते हो। देखिए डीप स्टॉप लॉस आपको पता है कि भाई 50 पे एंट्री कर रहा हूं तो 40 का स्टॉप लॉस है। अगर इससे ऊपर एंट्री करूंगा तो ये जो लास्ट जॉइंट है, इस स्विंग लो है, ये मेरा एंट्री है। उससे ऊपर एंट्री करूंगा तो इससे ऊपर का स्विंग लो है, ये मेरा एंट्री है। देखिए धीरे धीरे ये 50 से 100 पे पहुंच गया, आपका पैसा डबल हो चुका है 6-8 महीने के अंदर। लेकिन प्रोसेस को देखिए, उसके बाद इसका पी रेशियो तब कितना था, 11-12 का पी रेशियो था जब आपके सामने ये फर्स्ट टाइम हमने यहाँ पे लेके आए थे। अब देखना ये तो एक पार्ट था। उसके बाद देखिए प्रोसेस में अगले स्टेप पे फिर आपके सामने आया जनवरी 12 को ये स्टॉक, तब ये 67 का प्राइस था, stock at the rate 67 only, और हमारा टारगेट जोन तो था 90 से 100 के बीच में। क्यों? ये देखिए ये वीकली चार्ट आपके सामने। फिर उसके बाद अभी रिसेंटली हमारे, हम ये स्टॉक को आपके लिए लेके आए हैं फरवरी 19 को, मतलब बड़ी रैली से पहले, तब भी इसका स्टॉक का प्राइस ऑलमोस्ट 68 के लेवल पे था। एक बार नहीं अनेक बार, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिए जाएंगे, ऊपर आई बटन पे जाके इन वीडियोस को देख सकते हो। बड़ी साइकिल, तब बिग साइकिल के बारे में हमने यहाँ पे बात कर रखी है। अब जब इन वीडियोस को जब आप देखोगे, सीखोगे, तो आप मार्क्सन pharma के इन लेवल्स पे जाओगे। तो चलिए ये तो था जो प्राइस मूव नहीं हुआ था, वो तो था बॉटम का एंट्री का पार्ट कैसे सीख सकते हैं। लेकिन अब का क्या करें, अब ये बिल्कुल ऑल टाइम हाई के नियर है। अब इसमें कैसे एंट्री करें? अगर आप तसल्ली से देखो वीकली चार्ट पे हम 200 एसएमए से काफी दूरी पे है, डेली चार्ट पे हम 200 एसएमए से काफी दूरी पे है। लेकिन अगर आप फ्रेश एंट्री करनी है, अगर आपने 50 60 65 के लेवल पे एंट्री कर रखी है, तब तो आपके पास पता है कि हम ट्रेल करते रहेंगे स्टॉप लॉसेस को। हम यहाँ पे और लंबा खेलना चाहते हैं तो जो करेक्शन आएगा उसको यहाँ पे एंड्योर कर सकते हैं, झेल सकते हैं, रजिस्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर हमें फ्रेश एंट्री करनी है इस टाइम पे तो किस चीज का इंतजार करें? अब आप कहोगे यार फ्रेश एंट्री के लिए हमारे पास क्या होता है ऑल टाइम हाई के लिए, क्योंकि ये एक स्मार्ट मनी का एरिया ऑफ इंटरेस्ट का जोन है, मतलब प्रॉफिट बुकिंग वाला जोन। तो यहाँ पे हैंड्स एक्सचेंज होंगे तो होंगे तो उसकी वजह से कंसोलिडेशन होगी, करेक्शन होगी। तो होता क्या है ऐसी सिचुएशन में, हमें जो हमारा आरएसआई आसमानों पे पहुँच जाता है, आप देख रहे हो ये आरएसआई कहाँ पे 80 के लेवल पे है वीकली पे। देखिए अगर मैं अपनी बात करूँ पर्सनली, मैं हमेशा कोशिश करता हूँ close to the moving average 200 SMA के क्लोज जब चीजें स्टार्ट हो रही है तो वहाँ पे मुझे लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी दिखती है। और आप देखोगे अक्सर हमारे 90% वीडियो जो होते हैं जो स्टॉक में जो लर्निंग के, आप देखोगे तो ये इन एरियाज पे होते हैं। वो क्यों होते हैं? क्योंकि यहाँ पे हमारे पास लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी है। मान लो मैं पचास हजार के शेयर यहाँ पे खरीद रहा हूँ और मेरा स्टॉप लॉस है फोर्टी फाइव थाउजेंड, है ना। तो पचास हजार के अगर मैं शेयर खरीद रहा हूँ, फोर्टी फाइव थाउजेंड, पचपन हजार के भी खरीद रहा हूँ, तो आपको पता है मेरा रिस्क डिफाइंड है। मुझे यहाँ पे हजार शेयर खरीदने पे मुझे यहाँ पे मात्र दस हजार का लॉस है डीप वाला, और जो मेरा गेन की पॉसिबिलिटी है वो पचास हजार की है। समझो इस पार्ट को। तो आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे से इसने टारगेट को अचीव किया ये वाला, और मैं कहूँगा कि अब जो है अगला टारगेट जोन जो है वो 112 के आसपास है। तो अब जो है एंट्री करनी है फ्रेश एंट्री के लिए तो इसी चार्ट को आ जाइए आवरली पे देखिए। अब जो चीज है, क्योंकि डेली पे 200 एसएमए से काफी दूरी है, वीकली पे 200 एसएमए से काफी दूरी है, तो आप बड़े टाइम फ्रेम्स को रखेंगे साइड। अगर हमें मौके अपॉर्चुनिटी यहाँ पे रनिंग कंडीशन में देखनी है तो ओनली हम इन मौकों को लेंगे छोटे टाइम फ्रेम पे। छोटे टाइम फ्रेम पे फायदा क्या होगा? आप छोटे टाइम फ्रेम पे ही चलेंगे क्योंकि बड़े टाइम फ्रेम पे तो काफी दूर निकल चुके हैं। हाँ पॉजिटिविटी जरूर है, तो छोटे टाइम फ्रेम पे फायदा ये होता है, अगर आप यहाँ पे 77 पे एंट्री ले रहे हो, ये आपका स्टॉप लॉस है मात्र 6-7 पॉइंट का। अगर आप यहाँ पे एंट्री ले रहे हो 94 पे, ये आपका स्टॉप लॉस है 4 पॉइंट का। तो इससे क्या होता है रिस्क, बट ये भी close to the moving average. तो एंट्री का सबसे सिंपल उसूल है, entry should be close to the moving average. तो यहाँ पे रिस्क कम होता है। तो जिस टाइम फ्रेम पे close to the moving average है उसके हिसाब से आप चलिए। अगर बड़े टाइम फ्रेम पे दूर निकल गया तो आवरली के हिसाब से चल सकते हैं, लेकिन अगर आवरली पे कंडीशन यहाँ पे चेंज हो गई है, काफी नीचे आ रहा है, तो वापसी का इंतजार करेंगे। जैसे यहाँ पे नीचे आया तो कोई दिक्कत नहीं, आने दीजिए नीचे, वापसी का इंतजार करेंगे। तो ये हमको क्या देता है, लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी।
तो रिस्क मैनेजमेंट यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मार्क्सन pharma का उम्मीद करता हूं आपके क्वेश्चन का मैं जवाब दे पाया हूंगा। यहाँ पे ऑल टाइम हाई के इर्द गिर्द क्या करना है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, और उससे भी इंपॉर्टेंट है, फिर से मैं आपके सामने वीकली चार्ट यहाँ पे लगाता हूँ कि 200 एसएमए से दूरी बढ़ जाती है तो रिस्क बढ़ जाता है। तो फ्रेश एंट्री के लिए आपको अगर एंट्री करनी है तो छोटे टाइम फ्रेम पे जा सकते हो, और हाँ अगर आपने एंट्री ऑलरेडी कर चुके हैं बेस पे तो फिर आप जो है ट्रेल कर सकते हो चीजों को, और फ्रेश एंट्री के लिए छोटे टाइम फ्रेम के हिसाब से फिर वहां पे लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी को फिर आप ग्रैब कर सकते हो। क्योंकि अगर यहाँ पे आप 100 पे एंट्री लेते हो और आप सोचते हो यार 70 पे मैं यहाँ पे रिस्क मैनेजमेंट मेरा स्टॉप लॉस 70 रहेगा, तो सोचिए कितनी रिस्क है, 30 पॉइंट का रिस्क है। यहाँ पे कितना रिस्क था, 10, 15, 20, इस पार्ट को समझिए। तो रिस्क मैनेजमेंट हमेशा की तरह बहुत इंपॉर्टेंट एरिया होता है, और जहां पे कम रिस्क दिखे उसकी तरफ ज्यादा ध्यान दें, वो ज्यादा बढ़िया रहता है। और मोमेंटम हो लेकिन रिस्क भी जरूर कंसिडर करना है कि कम रिस्क है, हाँ पॉजिटिविटी है बिल्कुल। अगर मैं यहाँ पे डीप से डीप स्टॉप लॉस को देखूं तो भी मेरा यहाँ पे कितना 15 पॉइंट का बन रहा है, देख रहे हो। और यहाँ पे कितना अगर मैं last swing low important swing low को देखूं तो वो कितना ऑलमोस्ट 30 पॉइंट का है। तो ये, ये इंपॉर्टेंट कंसिडरेशन में लेना है पॉइंट। वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और उम्मीद करता हूँ इन वीडियोज के माध्यम से आप जरूर कुछ ना कुछ सीखते होंगे। और वीडियो को शेयर जरूर किया कीजिए और लाइक किया कीजिए, ताकि कमेंट के थ्रू हमें भी मोटिवेट करते रहें, ताकि हम भी इस तरीके से वीडियोज मोटिवेट होकर आपके लिए बनाते रहें। And thank you, thank you for watching the video.